नमस्कार दोस्तों, मैं रश्मि Puja Path Rashmi ke Sath channel में आप सबका स्वागत है। तो सकट चौथ जो कि 10 जनवरी को 2023 में पड़ रहा है, तो उसकी पूजा की विधि और पूजा कैसे करनी है, क्या-क्या चीज़ों की आवश्यकता होनी, वो वीडियो मैंने पहले ही शेयर कर दिया। और व्रत कथा का भी एक वीडियो शेयर किया है, ये दूसरी कथा मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। तो अगर वीडियो पसंद आता तो लाइक शेयर करिए, फर्स्ट टाइम चैनल पे आए तो कर दीजिएगा सब्सक्राइब, साथ ही बेल आइकन को दबाइएगा और वीडियो सबके साथ शेयर करते रहिए ताकि सबको ये जानकारी मिलती रहे। तो आज मैं दूसरी व्रत कथा आपको बता रही हूँ, जो आपको पसंद आए वो आप अपनी पूजा के समय पढ़ सकते हैं। तो एक शहर में देवरानी जेठानी रहती थी। जेठानी अमीर थी और देवरानी बहुत ही गरीब थी। देवरानी गणेश जी की बहुत ही बड़ी भक्त थी। देवरानी का पति जंगल से लकड़ी काट कर बेचता था और अक्सर बीमार रहता था। देवरानी जेठानी का घर का सारा काम करती और बदले में जेठानी बचा हुआ खाना, पुराने कपड़े आदि उसको दे दिया करती थी। इसी से देवरानी का परिवार चल रहा था। माघ महीने में देवरानी ने तिल चौथ का व्रत किया। पाँच आने का तिल व गुड़ लाकर तिलकुट्टा बनाया। पूजा करके तिल चौथ की कथा सुनी और तिलकट जो तिलकुट्टा छींके में रख दिया और सोचा कि चांद उगने पर पहले तिलकुट्टा, उसके बाद ही कुछ खाऊंगी। कथा सुनकर वह जेठानी के यहाँ चली गई। खाना बनाकर जेठानी के बच्चों से खाना खाने को कहा तो बच्चे बोले, माँ ने व्रत किया है और माँ भूखी है, जब माँ खाना खाएगी तभी हम खाना खाएंगे। जेठानी को खाना खाने को कहा तो जेठानी बोली, मैं अकेला नहीं खाऊंगी, जब चांद निकलेगा तभी मैं भी खाना खाऊंगी। जेठानी की आज तो किसी ने भी अभी तक खाना नहीं खाया, तुम्हें कैसे दे दूं, तुम सब सुबह सवेरे ही बचा हुआ खाना ले जाओ। देवरानी के घर पर पति बच्चे सब आस लगाए बैठे थे कि आज तो त्यौहार है, इसलिए कुछ पकवान आदि खाने को मिलेगा। परंतु जब बच्चों को पता चला कि आज तो रोटी भी नहीं मिलेगी तो बच्चे रोने लगे। उसके पति को भी बहुत गुस्सा आया, कहने लगा, सारा दिन काम करके भी दो रोटी नहीं ला सकती हो तो काम क्यों करती हो। पति ने गुस्से में आकर पत्नी को कपड़े धोने के धोवने से मारा। धोवना हाथ से छूट गया तो पाटे से मारा। वह बेचारी गणेश जी को याद करती हुई रोते रोते पानी पीकर सो गई।
उस दिन गणेश जी ने देवरानी के सपने में आए और कहने लगे, धोबने मारी, पाटे मारी, सो रही है या जाग रही है? वह बोली, कुछ सो रही हूँ, कुछ जाग रही हूँ। गणेश जी बोले, भूख लगी है, कुछ खाने को दो। देवरानी बोली, क्या दूँ, मेरे घर में तो अन्न का एक दाना भी नहीं है। जेठानी बचा कुचा खाना देती थी, आज वह भी नहीं मिला। पूजा का बचा हुआ तिलकुट्टा छींके में पड़ा है, वही खा लो। तिलकुट्टा खाने के बाद गणेश जी बोले, धोवने मारी, पाटे मारी, निमटाई लगी है, कहाँ निमटे? वह बोली, यह पड़ा घर, जहाँ इच्छा हो वहाँ निमट लो। फिर गणेश जी बच्चे की तरह बोले, अब कहाँ पोंछूं? नींद में मग्न अब देवरानी को बहुत गुस्सा आया है कि कब से तंग किए जा रहे हैं। सो बोली, मेरे सर पर पूछो और कहाँ पूछोगे। सुबह जब देवरानी उठी तो यह देखकर हैरान रह गई, पूरा घर हीरे मोती से जगमगा रहा था। सिर पर जहाँ विनायक जी पोछनी कर गए थे वहाँ टीके, हीरे के टीके व बिंदी जगमगा रही थी। उस दिन देवरानी जेठानी के यहाँ काम करने नहीं गई। बड़ी देर तक राह देखने के बाद जेठानी ने बच्चों को देवरानी के को बुलाने के लिए भेजा। जेठानी ने सोचा कल खाना नहीं दिया इसलिए शायद देवरानी बुरा मान गई है। बच्चे बुलाने गए और बोली, चाची चलो, माँ बुला रही है, सारा काम पड़ा हुआ है। देवरानी ने जवाब दिया, उसकी ज़रूरत नहीं है, घर में सब भरपूर है गणेश जी के आशीष से। बच्चों ने घर जाकर माँ को बताया कि चाची तो पूरा घर ही हीरो मोतियों से जगमगा रहा है। जेठानी दौड़ती हुई देवरानी के पास आई, पूछा, यह सब कैसे हुआ? देवरानी ने उसके साथ जो हुआ वह सब कह डाला। घर लौटकर जेठानी पति से कहा कि आप मुझे धोबने और पाटे से मारो। उसका पति बोला कि भली मानस, मैंने कभी तुम पर हाथ नहीं उठाया, तुम धोबने और पाटे से मारने को कह रही हो। वह नहीं मानी माना और जिद करने लगी। मजबूरन पति को उसे मानना पड़ा। उसने ढेर सारा घी डालकर चूरमा बनाया और छीके में रखकर सो गई। रात को चौथ विनायक जी अपने सपने में आए और कहने लगे, भूख लगी है, क्या खाऊं? जेठानी ने कहा, गणेश जी महाराज, मेरी देवरानी के यहाँ तो आपने सूखा तिलकुट्टा खाया, मैंने तो झड़ते घी का चूरमा बनाकर रखा है, आप छीके में रखा है, फल और मेवे भी रखे हैं, जो चाहे खा लो। गणेश जी बोले, अब निपटू कहाँ? जेठानी बोली, उसके यहाँ तो टूटी फूटी झोपड़ी में, मेरे यहाँ तो कंचन की महल है, जहाँ चाहो निपट लो। फिर गणेश जी ने पूछा, पोछू कहाँ? जेठानी बोली, मेरे ललाट पर बड़ी सी बिंदी लगाकर पोंछ लो।
धन की भूखी जेठानी सुबह सुबह जल्दी उठ गई। सोचा हीरे जवाहरात से भर चुका होगा। अब देखा तो घर में गंदगी फैली हुई थी, तेज बदबू आ रही थी। उसके सिर पर भी बहुत सी गंदगी लगी हुई थी। उसने कहा, हे गणेश जी महाराज, आपने ये क्या कर दिया? मुझसे रूठे और देवरानी पर टूटे। जेठानी ने घर और की, घर की सफ़ाई बहुत ही ही कोशिश करी, परंतु गंदगी और ज़्यादा फैलती गई। जेठानी के पति को मालूम चला तो वह और बहुत गुस्सा हुआ, बोला, तेरे पास इतना सब कुछ था, फिर तेरा मन नहीं भरा? परेशान होकर चौथ के गणेश जी से मदद कर की विनती करने लगी। गणेश जी ने कहा, देवरानी से जलन के कारण तूने जो किया उसी का फल है। अब तू अपने धन में से आधा उसे देगी तभी यह सब साफ होगा। उसने आधा धन बांट दिया, किंतु मोहरों की एक हांडी चूल्हे के नीचे गाड़ रखी थी। उसने कहा, सोचा कि किसी को पता नहीं चलेगा, उस धन को नहीं बांटा। उसने कहा, हे श्री गणेश जी, आपने तो यह बिखराव समेटो। वो बोलो बोले, पहले चूल्हे के नीचे गड़ी हुई मोहरों की जो हांडी है वो भी हांडी सहित ताक में रखी दो सुई के दो हिस्से कर दे। इस प्रकार गजानन ने बाल स्वरूप में आकर सुई जैसी छोटी चीज को भी बंटवारा किया और अपनी माया समेटी। हे गणेश जी महाराज, जैसे आपने देवरानी की कृपा की वैसे सब पर आप कृपा करना। कहानी कहने वाले, सुनने वाले, हुंकार भरने वाले सब पर कृपा करना, लेकिन जेठानी को जैसी सजा दी वैसी किसी को भी सजा मत देना। मैंने बहुत ही प्यारी सी आपको ये कहानी सुनाई है। मुझे लग, आशा है कि आप सबको ये कहानी बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी, क्योंकि मुझे भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आई है। और आप इस कथा को सुन सकते हैं, हुंकार भर सकते हैं, या फिर आप किसी से कथा कहने के लिए बोल भी सकते हैं और ख़ुद भी कथा पढ़ सकते हैं। अगर आप सबको ये कथा अच्छी लगी है, जानकारी अच्छी लगी है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को सबके साथ शेयर करिए। तो ऐसे ही बने रहिए। धन्यवाद।